हेडिंग लगाएं एक्कुई पोटेंशियल सर्फेस तो इसके नाम से ही पता चल रहा है ऐसा सर्फेस जिस पे हर जगा पोटेंशियल एक्क्वल हो यह ना सर्फेस इसा सर्फेस जिस पे हर जगा पोटेंशियल सेम हो फिस सर्फेस के हर पोइंट पे जो इलेक्ट्रिक potential की value है वह same हो अब इसका example देखो field देखो जैसे example ठीक है मैं दो example लूँगा और उसको जरा note कर लेना exam में आता है पहला example for a point charge for a point charge, point charge की बात करते हैं, point charge की बात करते हैं, को अप्चे में करते हैं, मानलो यहां point charge मैंने q ले लिया और इस charge को center बनाके मैंने एक sphere draw किया, charge को center बनाके एक sphere draw किया, sphere 3D, इस sphere का radius चलो मान लेते हैं capital R, sphere का radius capital R, ठीक है, मुझे एक बात बताओ, को sphere के surface पे यहां का potential, surface पे यहां, surface पे यहां, और surface पे यहां, जो potential होगा, वो same होगा कि अलग-अलग, मेरे ख्याल जे तो हर जगे potential सेम है, V1 is equals to V2, is equals to V3, is equals to V4, सब equal हो जाएंगे K, Q, Y, R, K, यानि यह sphere इस टाइम बन गया, एक equipotential surface, कैसा भी हो सकता है equipotential surface, जरूरी नहीं कि ऐसे plate जैसा दिखे, sphere भी हो सकता है, कैसा भी shape ले सकता है, surface 3D, three dimensional, कैसा होना चाहिए, three dimensional होना चाहिए, 3D में कोई भी shape ले सकता है, 3D में sphere का shape, इस sphere के हर point पे, three dimensional में हर point पे potential सेम होगा, क्योंकि charge से हर point equal distance पे है, clear है, तो point charge के अगर आप बात करो, point charge के आप बात करो, तो हम लिखते हैं ऐसे, देखो, concentric sphere, concentric spheres, with charge as a center, लिख लो समझाते हैं, charge as center of spheres, are equipotential surface, पहले लिख लोपी समझाते हैं, equipotential surface, concentric spheres, एक नहीं, concentric, अरे जरूरी थोड़ी है, capital R radius का लो, 2R radius का लोग है, वो भी अपने आप में equipotential है, हां उसका potential इससे अलग होगा, पर वो sphere अपने पूरे surface में कैसा होगा, equipotential, R से छोटे का लोग है, तो वो भी तो equipotential होगा, उस sphere के तो हर point भी potential same होगा, बड़ा लो छोटा, तो concentric spheres with charge as a center, जैसे दिखाते हैं, मालो, यहां पर, plus charge, क्यों ले लिये, मालो ये sphere बनाया तो भी तो equipotential होगा हर जगे, और ये बना दू तो इस पे भी हर जगे potential sem होगा, इस sphere के पोटेंशल सेम होगा, इसमें सेम नहीं होगा, ये नहीं कह है कि उसमें उसमें भी सबना दिया है इसके हर पॉंट पर यह तक समदिन को यहां डिफरेंस 20 का gäller d اक ग्रमक और दिक का पूट में एहां डिस्टन्स भड़ जाता यह चाहं याद रखना है बनाते मैंने बता दिया पर important point है यहां भी difference 20 का यहां भी difference 20 का यहां भी difference 20 का पर इनके बीच का distance यहां बढ़ जाता है ऐसा होता है इसके case में मालो मैं minus charge Q लूँ अच्छो चलो इसके लिए होगा Point charge के लिए एक sphere यह बनाया यहां यह बनाया यह सप्छाप आप यह बातल और satt minus-0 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 minus-0. So concentric spheres, एक के बाद एक concentric with charges center, charge बीच में हूँ, of spheres are equipotential surfaces.